बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक मूवी वायुसेना पर बनाई जा रही, लेकिन ये सब मूवी सिनेमाघरों में फ्लॉप हो जा रही। लेकिन सिद्धार्थ आनंद एक ऐसी मूवी लेकर आ रहे हैं जो लोगों के दिलों में आग लगा देगी। भले ही वायुसेना पर तेजस बनाई गई मूवी फ्लॉप हो गई, लेकिन इस मूवी को फ्लॉप होने का कोई चांस नहीं। इस मूवी का सामना करना एनिमल और टाइगर 3 के बस में नहीं है। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। सिद्धार्थ आनंद की नई मूवी फाइटर आ रही। इस मूवी में ऋतिक रोशन, अनिल कपूर, दीपिका पादुकोण पायलट का किरदार निभा रहे हैं। सिद्धार्थ आनंद की pathan movie के बाद जल्द fighter movie सिनेमाघरों में रिलीज करने जा रहे हैं। fighter movie का टीजर रिलीज कर दिया गया है। इस मूवी के टीजर को देखने के बाद खाली यह पता चलता है इस मूवी में खाली एरोप्लेन उड़ाया जा रहा है। सिद्धार्थ आनंद ने इस तरह टीजर को रिलीज किया है कि दर्शक इस मूवी को देखने के लिए सिनेमाघरों में अवश्य जाएं। fighter movie का दुश्मन भी पाकिस्तानी है। ऋतिक रोशन वार मूवी के बाद डायरेक्ट fighter movie में एंट्री किए हुए हैं। इस मूवी के लिए ऋतिक रोशन 85 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। fighter movie 250 करोड़ की बजट में बनाई जा रही है। दीपिका पादुकोण अब ऐसी एक्ट्रेस बन चुकी हैं कि बॉलीवुड का हर कोई उनके साथ काम करना चाहता है। एक ऐसा वक्त था कि बॉलीवुड में केवल कटरीना कैफ का ही क्रेज रहा, हर कोई हीरो उनके साथ ही काम करना चाहते थे। जब से दीपिका पादुकोण की pathan movie ने दुनिया भर में 1250 करोड़ की कमाई की है, तब से हर कोई हीरो उनके साथ काम करना चाहता है। जब दीपिका पादुकोण की jawan movie सिनेमाघरों में रिलीज हुई तब आग लगा दी। 225 करोड़ की बजट में बनाई गई यह मूवी थिएटर में 1150 करोड़ की कमाई की। दीपिका पादुकोण की fighter movie भी 1000 करोड़ पार की कमाई कर पाएगी। इस मूवी के लिए दीपिका पादुकोण 25 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। वहीं इस मूवी के लिए अनिल कपूर केवल 15 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। fighter movie 2024 की ताबड़तोड़ कमाई करने वाली मूवी बनेगी। यह मूवी 25 जनवरी को सिनेमाघरों में रिलीज की जाएगी।